आयोध्यर याइसी इलाका कोतवाली नगर के रिकाब गण मार्केट में बैक की दुकान में लगी आग पर दमकल कर्मियों ने बाम मुस्किल काबू पा लिया है दमकल की आठ गाडियों ने लगभग दो घंटे की कोशिस के बाद आग पर काबू पाया है मौके पर आईजी संजीव गुपता कमिस्नर मनोच गुमार में स्थ एसेसपी आसीस तिवारी भी पहुँचेते इस्थानी लोगों ने पुलिस कर्मियों वाँ फायर विभाग के लोगों की आग पर काबू पाने की कोशिसों की तारीव किये खास बात ये रही कि द्वैक की दुकान वा गोदाम जिस मार्केट में हैं वहाँ फायर सेफटी के कोई इंतजाम नहीं था साथ ही मार्केट में फायर सेफटी के इंतजाम क्यूं नहीं थे इसकी जाच के बाद विधिक कारवाही की बाद कही हैं आपको बताते चले सुबह के वक्त रिकाब गंज की मार्केट में बैक की दुकान में भी सडाख लगी थी जिसका दुआ एक किलोमीटर दूर से देखा जा रहा था। पुलिस ने तत्परता दिखाते वे आसपास के घरों में लोगों को बाहर कर दिया था। अब हाला समान हैं लोग अपने घरों में जा चुके हैं। खास बात ये रही कि बैग की दुकान गोदाम में लाखों का पूछना नहीं है। पूरा बजार का एरिया है तो जदी टाइमली इंट्रमेंशन होता है पूरा बजार भी जलता हुआ है। सभी पूरे दुकानदारों को जैसे ही जनपत में आया था तो सभी को नोटेस दिये थे और इनके उपर में बताया भी करवाई की जाएगे तो यह लोग फायर सेटी पुरा नहीं रखते हैं। जैसा यह नया शोरूम यह बता रहें कि नया शोरूम अभी खुला था भी इसका उद्गाटन में नहीं हुआ था तो इसमें कह रहा है कि फायर जो आरिज्मेंट थे वो नहीं करवा पाए तो आगे जो विद्गार्वाई होगी जाई। दुकान किसी और की है उसमें जो है कुछ लोग लिज्ज पर लिये हूए उनका जो है जला हुआ हमारे एक तयब भाई है उनका सामान जला हुआ जो बैग अपना रखते है उसमें उन्होंने गडाउन लिया है नीचे भी जो इस दुकान मेंक अब गैलरी वो भी गडाउन यह तो वहीं बता सकता है जिसके वारे में हub आ तो थो दूकान बहूपर नीचे वाली बद्न के इक कहींक हों अर जयादा नहीं करते हैं तो पहले छोड़ नहीं पहले में घंक हती हो तो में समय अपने समय तकारियों को मैंने सुचना दिया और कंट्रोल सुचना दिने बाद में अपने जो भी हम लाही है मौजोद यह सब ले करके में तुनत आग बुझाने में लग गया दरवाजा किसी तरीके से खुलवाया फाय टंडर जबाई जेसे आ गई किसी तरीके से क्योंकि दरवाजा इतना हीट हो रहा था उसे खोला नहीं जा सकता था कटर से काट करके किसी तरीके से दरवाजा तोड़ करके अंदर घुसा गया है और आग पर काबू पाया गया है राजिस मान मिस्रा में चोकी कर दी प्रावारी चोकी